प्रिदेश के हर छोटे बड़े मुद्दों को देंगे प्राथमीक्ता, गरीब, पीडित, वंचित, शोशितों की उठाएंगे आवास, गाउं हो या शहर, हर खबर पर होगी हमारी नज़र, आप देख रहे हैं न्यूस राजिस्थान 24, हमेशा आपके हित में नमस्तार मैं अपूर्वा, आप देख रहे हैं न्यूस राजिस्थान 24, आईए नज़र डालते हैं आज की कुछ खास खबर की ओर सबे विभागों के अधिकारी ने विदाई समारों में मालाय और उपढ़ना पहना कर किया अभी नंदन प्रदेश कॉंग्रेस महस्ताची विल्लाल सिंग जाला ने कॉंग्रेस जन के साथ भेट की माहराणा प्रताप की तस्वीर इस दोरान गौगुंदा बार एस्सोशियेशन की पदाधिकारी वाधिवक्ताओं द्वारा भी किया गया अभी नंदन भारते सेना से उपखंड अधिकारी पड़ शेयनित हुए नागौर निवासी उपखंड अधिकारी हनुमान सिंग राठोड की गौगुंदा उपखंड से जैसल मेरे इस्थांतरन होने पर आज गौगुदा के ग्रामवासियो सहत विभिन विभागो के अधिकारी गण और कौंग्रेस जन ने अविननन किया हनुमान सिंग राठोड की छवी काम के प्रती पूरी लगन रखने और इमान्दारी रखने वाले अधिकारी में थी इस दौरान विभिन विभागो के अधिकारी गण राजनीती से जुड़े लोग अधिवत्ता गण राशन डीलर सिक्षक संग सहित विभिन लोगों ने मिलकर शुपकामनाई दी इस दौरान प्रदेश कॉंग्रेस माहसाचीव लाल सिंग जाला ने उपखंड अधिकारी हनुमान सिंग राठोर से भेट कर उन्हें वीर शुरोमनी महरान प्रताप की तस्वीर भेट की इस अफसर पर विभिन विभागों के अधिकारी गण ने भी अपने विचार व्यक्त क किये और उपखंड अधिकारी के साथ बिताए समय को याद कर कई बाते याद की साथ ही उपढ़ना और माला पहना कर अभी नंदन किया इससे पूर्व ग्राम वासियों ने उपखंड अधिकारी का घूडे पर बिठा कर उपखंड कारेले से मुख्य सडक तक के बिंदौली निकाली इस ओरान सभी विभागों की अधिकारी सहित क्रेविक्रे सहकारी समीतिय अध्यक्ष हरी सिंग जाला मोडी उपसरपंच प्रिलात सिंग जाला गौगुंदा उपसरपंच लाल किशन सोनी पूर्व सरपंच करन सिंग जाला गोपिलाल पालिवाल सुरेश लोहार श गोड़े पर सवार कर विदाई दी आईए देखते हैं इस भावक पल में उपखंड अधिकारी हनमान सिंग राठोड ने क्या कुछ कहा जारा हूं समने ते स्टेम सिप लोगों को दो या तीन मिल पाती है लेकिन अब मेरा बागे समझें चैको कुछ समझें दो साल से मेरा सिनिर स्केल में हुआ हुआ भी है लेकिन हो सकता है मेरा जंता से चुड़ा हो बगवान चाहता हो कि आम पबली के साथ रहे करके मुझे और सिवा का मुझा मिले इसलिए मुझे उन्होंनों से सिक्स्ट रम दी है आप लोग सब बदा रहे आप लोगों इतना प्रेम बदायार मेरे बार इतना का तो मैं तो कुछ भी नहीं हुआ सब यह सब आप कहे हो मेरे जिंदिगे में एक नियम रहा कोई भी कुछ भी कहे मन में याद रखो यादे त्याद रहे दिए लेकिन किसी विक्ति के पूरो अग्रा या कोई बड़ाई अड़ाई से कुछ नहीं जीवन में जिस आए हो जिस प्रकार से चलते रहे हो ये विदाई समारो और रिटार्मेंट दोनों हैं आदमी के एसी आर का दिन होता है एपियार अधिकरी कैसी विरे लेकिन लोग बाग जो एपियार वड़ते हो इसलिए अपियार होती है आज आप लोग भूदा होनों मेरी एपियार वरी तुम्हें बहुत खुश हूँ इसी एपियार मेरे को ऐसा नहीं है लेकि मैं खुश सुन तुस्ट हूँ कि वही जो भी काम किया म्याद वाले समय की यादें जरूर आपके मन में कभी कभी आती है और वो यादें ही आज जिस परकार के आप लोग मेरे को विड़े देरे और मेरे मेरे जो कुछ कह रहे हो यह यदे मेरे साथ रहेगी और यह जो आप फर्मारे किसा करें, यह कोई मैंने कहीं से सीख किनी आया, आप लोगों के सानिय जिसे, आप जिसे लोगों से सीखा है मैं बच्छमन में मेरे दादो साँ जागी दार थे गाउं के मेरे बड़े फादर उनके बाद में जागी दार बने हम बच्चे थे, पॉल में खेलते रहते थे मेरे बड़े फादर हमेसा कहते थे, हम छोटे थे कि देखो बच्चों, जमाना आज की तरिक में ये आ गया है कि आप किसी से भी लड़ाई जगड़ा करके या दादेगरी करके, आँख दिखा करके काम कर आओगे तो थोड़ दिन करेगा, उसके बाद काम नहीं करेगा ने आपके साथ उठना बेटना भी उबचना बढ़िया प्रोग्राम किया मैं सभी का बहुत बहुत आबारी हूँ और अगर मेरे से या किसी भी करमचरी या कोई भी किसी को गलत शब्दी है तो करबिया आप ये समझ लेना बड़ा भाई या अपने जो भी बड़ा मान करें मुझे शमा कर देना बहुत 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 धन्यवाद